तो कोर कमांडर के घर के सामने एहतजाज करके आपने कौन सा तीर मार लिया और कहां पे आपने भाला मार लिया, ये बताइए। वहां पे गेट तोड़ें, वहां पे पत्थरबाजी आप करें जहां पे पाकिस्तान के न्यूक्लियर असेट्स हैं। ये बाजवा साहब बोले कि जी साडा मूड कुछ और है और डंडे बरसाने अपने बंदों पे, टैंक उनके ऊपर चढ़ाने हैं आपको, सौ मंजन बेचे। लेकिन Imran Khan का दिल जानता है कि अभी इलेक्शंस नहीं होने वाले और पाकिस्तान भी जानता है कि पाकिस्तान बदनाम है। पाव पाव किलो का बम ये सब हवा में बोलते रहते हैं। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मेजर गौरव आर्य और आप देख रहे हैं the Chanakya dialogues. इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। अच्छा दोस्तों, अभी मैंने हाल ही में एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने पाकिस्तान के न्यूक्लियर एसेट्स के बारे में बात करी थी और पाकिस्तान से इसके काफ़ी लोगों ने बोला कि ये बात ठीक नहीं है और आप you know आप ये कह रहे हैं कि लोग ऐसा करेंगे और पाकिस्तानी ऐसा कर रहे हैं, ये बिल्कुल झूठ बात है और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दोस्तों, मैंने कभी अपने वीडियो में, आप जाके दोबारा वो वीडियो देख सकते हैं, आ, और I think दो वीडियो पहले ही मैंने बोला था, तो आपको आराम से स्क्रॉल करेंगे आपको मिल जाएगा। मैंने कभी ये नहीं बोला कि पाकिस्तान के लोग ऐसा कर रहे हैं, ठीक है। मैंने पाकिस्तान के लोगों, खासतौर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को, जो गुस्सा अपना कोर कमांडर के घर पे निकाल रहे हैं, जो गवर्नर हाउस पे चढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, जो दुनिया भर में उत्पात अराजकता मचा रहे हैं, इंतशार फैला रहे हैं, मैंने उनको एक आइडिया दिया। ये मेरी तरफ से एक सुझाव था, एक सजेशन था कि भाई अगर आप चाहते हैं कि फौज आपसे डरे, पाकिस्तानी फौज आपसे डरे, तो आपको जो काम करना चाहिए वो ये है कि जहां पे पाकिस्तान की न्यूक्लियर फैसिलिटी है, जहां पे टेस्टिंग होती है, जहां पे स्टोरेज होती है, आप वहां पे जाके वहां पे आप प्रोटेस्ट करें, वहां पे गेट तोड़ें, वहां पे पत्थरबाजी आप करें जहां पे पाकिस्तान के न्यूक्लियर एसेट्स हैं। ये मेरी तरफ से सुझाव है और अगर आपको नहीं मिल रहा है, आपको नहीं पता है, तो फिर आप मुझे बताइए, मेरे जो जान पहचान के लोग हैं मैं उनको ग्रिड रेफरेंस भेजूंगा या लोकेशन भेजूंगा, फिर आप जाइए वहां पे। ये मैंने एक सजेशन उनको दिया है, क्योंकि देखिए बात यह है ना कि Imran Khan को लग गई पैर में गोली। अब Imran Khan कह रहा है कि लॉन्ग मार्च शुरू करो और मैं रावलपिंडी से ज्वाइन करूंगा। अब रावलपिंडी से Imran Khan ज्वाइन करेगा यानी कि आठ से लेकर दस दिन कहीं नहीं गए, ठीक है, आठ से लेकर दस दिन कहीं नहीं गए। आज हम किस तारीख पे बैठे हैं साहब? देखिए आज मैं Today we are sitting on the seventh, आज मंडे है, आज हम सात तारीख पे बैठे हैं। अब सात तारीख से आप ले लीजिए कि दस दिन सत्रह, आर्मी चीफ को इनको करीब बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस तारीख तक डिक्लेयर करना पड़ेगा, लेटेस्ट पब्लिक बनाना पड़ेगा। ट्वेंटी नाइन्थ को बाजवा साहब घर जा रहे हैं, अगर वो घर जाने का उनका मूड है तो एक्सटेंशन लेते हैं तो फिर तो बल्ले बल्ले है, माशाअल्लाह पाकिस्तान में तो चलता है ये सब, क्योंकि आर्मी चीफ खुद को एक्सटेंशन दे सकता है पाकिस्तान में। तो अगर आप लोग ये चाहते हैं, मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों से बोल रहा हूं, अगर आप ये चाहते हैं कि फौज के ऊपर प्रेशर आए, तो ये आप जो बंदरों की तरह ये बिहेव कर रहे हैं ना कि मतलब गवर्नर क्या हो, उससे फौज को क्या फर्क पड़ रहा है? वो भाई गवर्नर कोई कर, गवर्नर फीते काटता है पाकिस्तान में, उसका काम है स्पीच देना, उसका काम है फीते काटना। गवर्नर के पल्ले क्या है जो आप लोग गवर्नर के घर पे चढ़ रहे हैं? और कोर कमांडर तो वही कहेगा जो उसको आर्मी चीफ बोलेगा। तो कोर कमांडर के घर के सामने एहतजाज करके आपने कौन सा तीर मार लिया और कहां पे आपने भाला मार लिया, ये बताइए मुझे। आप चिल्लाते रहिए, फौज चुप रहेगी, नया आर्मी चीफ डिक्लेयर हो जाएगा, फिर खान आपका जलसे करता रहेगा, फिर फिर होगा क्या इससे? आपको क्या लग रहा है बहुत बड़ा कोई तूफान आने वाला है, बहुत बड़ा रेवोल्यूशन आने वाला है कोई? देखिए मैं आपको बताता हूं ये लोग क्या कर रहे हैं। जो शहबाज शरीफ की जो गवर्नमेंट है इसकी चाल क्या है, ये चुपचाप बैठी है, आप उछलते रहो उछलते रहो उछलते रहो, चुपचाप बैठी, कुछ नहीं कर रही, बीच बीच में एक एक कमेंट कर रहे हैं। अभी शहबाज शरीफ गया है भीख मांगने के लिए क्लाइमेट चेंज के बहाने, आई थिंक इजिप्ट में है जो समिट, वहां पे क्लाइमेट जस्टिस के नाम पे फिर वो पैसा मांगने के लिए गया है। बेसिकली क्या है कि वो चला गया बाहर, अब वो तीन चार पांच दिन के बाद आएगा, और धीरे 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 एक एक दिन ये लोग जाया कर रहे हैं। इनका गेम ये है कि एक एक दिन जाया करो, क्योंकि सारा गेम जो है Imran Khan का वो आर्मी चीफ को लेकर है। इलेक्शन तो बाद की बात है, अभी Imran Khan को यह पता लग गया है कि अभी आसपास इलेक्शन नहीं होने वाले और Imran Khan इनको फोर्स नहीं कर सकता। ये Imran Khan को पता लग गया है। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स हैं उनको सौ चूरन खिलाए, सौ मंजन बेचे, लेकिन Imran Khan का दिल जानता है कि अभी इलेक्शंस नहीं होने वाले, इंतखाबात नहीं होने वाले पाकिस्तान में। ये सरकार ने, जो शहबाज शरीफ की सरकार है, इसने जमीन पर लठ गाड़ दिया। अब ये कह रहे हैं साहब ठीक है, अगस्त में जब होगा तब देखी जाएगी, जीत गए तो जीत गए, हार गए तो हार गए। अब इस वाले मूड में सरकार आ गई है, और अगर सरकार इस मूड में आ गई तो आर्मी चीफ किस मूड में है? अब आर्मी चीफ के तीन सिनेरियो हैं, आर्मी चीफ के तीन सिनेरियो हैं। सिनेरियो वन कि Imran Khan के को जो पहचान का बंदा है या Imran Khan का जो अच्छा बंदा है फैज हमीद टाइप का, जो उसके सपोर्ट में है, उसको आर्मी चीफ बनाते हैं, ये तो होने से रहा, तो ऑप्शन वन आउट है।
ऑप्शन टू ये है कि शहबाज शरीफ के या फिर जो पीडीएम है उससे मिली भगत करके एक आर्मी चीफ बनाए जो शहबाज शरीफ और उसकी सरकार को फेवर करे, ये ऑप्शन नंबर टू है। ऑप्शन नंबर थ्री ये है कि बाजवा साहब बोले कि जी साडा मूड कुछ और है, ठीक है, मुझे एक और एक्सटेंशन चाहिए तीन साल का। अब इसमें जो लाइकली सिनेरियो मुझे लग रहा है, पहला वाला तो हो नहीं सकता, अब जो गेम होगा वो दो में होगा, वो दो में होगा, टू और थ्री, यानी कि या तो शहबाज शरीफ के मन का चीफ बनेगा या फिर दूसरा जो चीफ बनेगा वो वही बाजवा साहब बोलेंगे कि मुझे आगे भी और चीफगिरी करनी है, मुझे तीन साल और दो साल और एक साल और, या कम से कम इलेक्शन तक, कम से कम इलेक्शन तक, जो कि अगले साल 2023 अगस्त में होने वाले हैं। ये दो लाइकली सिनेरियोज हैं। ये सिनेरियो नहीं है जो ये Imran Khan सोच रहा है, and Imran Khan knows this very well. लेकिन गेम यही है कि इतना टेम्परेचर बढ़ा दें हम, दर्जा हरारत इतनी बढ़ा दें कि पाकिस्तानियों की चीख निकल जाए, सड़क पे आग लगे, खून बहे, सरकार इतनी सकपका जाए कि इमरान से यह बोले कि खान साहब आप बताएं। अब भाई साहब वो जो शहबाज शरीफ वो तो चला गया बाहर, वो है ही नहीं मुल्क में, क्या कर लोगे आप? जिस पे प्रेशर डाल रहे हो है ही नहीं मुल्क में, वो तो फाइव स्टार होटल में बैठ के कबाब खा रहा है, ठीक है, उसको फोन आ रहे हैं दिन में दस बार कि साहब ये हो रहा है ये हो रहा है, चुपचाप बैठा हुआ है। इनको पता है, इनको उछलने दो, कूदने दो इनको बंदरों की तरह, पीटीआई वालों को, पीटीआई के जो बंदर हैं इनको कूदने दो, कूदो और कूदो और आग लगाओ, इनको कोई फर्क नहीं पड़ता, ये चुपचाप बैठे रहेंगे। आप क्या करोगे? मैं कह रहा हूं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले कर क्या लेंगे? शहबाज शरीफ के घर के अंदर घुस के प्राइम मिनिस्टर हाउस में उसका कॉलर पकड़ के बाहर खींच लेंगे? ये तो आप कर नहीं सकते। तो आप कर क्या रहे हैं यहाँ पे? गवर्नर हाउस के सामने एहतजाज कर रहे हैं, कोर कमांडर के सामने आप नाच गाना कर रहे हैं, टायर जला रहे हैं, फिर क्या होगा उससे? अगर आप चाहते हैं कि पाकिस्तानी फौज और इस गवर्नमेंट के ऊपर, शहबाज शरीफ के ऊपर प्रेशर आए, अगर आप ये बात चाहते हैं तो दोस्तों एक ही तरीका है अब इसमें। पाकिस्तान की फौज की ताकत कहां से आती है? उसके न्यूक्लियर एसेट से। और अगर उसके न्यूक्लियर एसेट से ताकत आ, उसको अगर हल्का सा भी भनक लगे, और मैं क्यों कह रहा हूं न्यूक्लियर एसेट्स की बात, इसके पीछे भी मैं आपको लॉजिक पिछली बार नहीं बताया था, अब मैं आपको लॉजिक बता देता हूं। दोस्तों ऐसा है कि पाकिस्तान वैसी दुनिया भर में बदनाम है अपनी न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को लेकर, और पाकिस्तान भी जानता है कि पाकिस्तान बदनाम है। अगर पाकिस्तान बदनाम नहीं होता और पाकिस्तान ने चोरी नहीं करी होती तो डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को ये लोग जेल में क्यों रखते और उसको मौत में भी जिल्लत और रुसवाई क्यों मिलती? Imran Khan जो father of Pakistan atomic programme था, डॉक्टर खान, डॉक्टर खान के नमाज जनाजा में Imran Khan नहीं गया, ठीक है।
Imran Khan नहीं गया, ही डिड नॉट गो, क्योंकि Imran Khan भी जानता है चोर था। ऐसे कहना नहीं चाहिए जो आदमी इस दुनिया में नहीं रहा ना। Imran Khan क्यों नहीं गया इतने बड़े आदमी के नमाज जनाजा में, और जब उसको सुपुर्द खाक कर रहे थे, जब उसको दफना रहे थे, तब क्यों नहीं गया Imran Khan? नहीं गया Imran Khan, नहीं गया। और पार्टी के बड़े बड़े जो टॉप मोस्ट लीडर थे उनको मना कर दिया कि तुम मत जाओ। ऐसा हुआ क्यों? ऐसा इसलिए हुआ कि पाकिस्तान के एक तो इनको, पाकिस्तानियों को दे हैव वर्बल डायरिया, ये बोलते नहीं थकते, खासतौर से न्यूक्लियर वेपन्स के बारे में। हम लोग कभी न्यूक्लियर वेपन्स के बारे में बात नहीं करते हैं, हमारे पास भी नोबडी टॉक्स। इसराइल बात नहीं करता, ईरान बात नहीं करता, अमेरिका बात नहीं करता, रूस बात नहीं करता, इंग्लैंड बात नहीं करता, फ्रांस बात नहीं करता, चाइना बात नहीं करता। सिर्फ दो मुल्क हैं जो बात करते हैं, पाकिस्तान एक नॉर्थ कोरिया। और नॉर्थ कोरिया का हम मानते हैं, बिल्कुल गॉन केस है नॉर्थ कोरिया, लेकिन पाकिस्तान तो अपने आप को कहता है कि डेमोक्रेसी नहीं, कम से कम हाइब्रिड डेमोक्रेसी तो है। चुनाव के नाम पर मजाक होती है, लेकिन मजाक होती तो है, चार लोग हंसते तो हैं जब उनका चुनाव होता है। तो तो दुनिया की नजर है पाकिस्तान के ऊपर, दुनिया की नजर है पाकिस्तान के न्यूक्लियर एसेट्स के ऊपर, क्योंकि शेख रशीद जैसे बेवकूफ लोग पाव पाव किलो का बम ये सब हवा में बोलते रहते हैं। अब जब भी मैं अपने पाकिस्तानी दोस्तों से बात करता हूं, वो कहते हैं यार शेख रशीद की बात को क्यों सीरियसली ले रहे हो, जब जिस दिन जनरल बोलेगा तब सीरियसली ले लेना, ये तो सियासतदान हमारे ऐसी बकवास करते रहते हैं। भाई साहब एक सुनो, जब उसने बोला था वो पाकिस्तान का सिटिंग इंटीरियर मिनिस्टर था, होम मिनिस्टर था पाकिस्तान का। दुनिया क्यों लाइटली लेगी? आप तो खुद कहते हैं आप जमहूरियत हैं, फिर आप कहते हैं जनरल को सीरियसली मत लो, आप शेख रशीद को सीरियसली मत लो, जनरल को सीरियसली लो। माफ कीजिएगा, ये कैसे हो सकता है यार? आप जमहूरियत भी अपने आप को कहलाना चाहते हैं, फिर आप कहते हैं आपका कंट्री का होम मिनिस्टर उसको सीरियसली मत लो। समझ मेरी बात? मैं वापस न्यूक्लियर वाले सवाल पे आ रहा हूं। न्यूक्लियर वाला सवाल दोस्तों इसलिए जबरदस्त है क्योंकि पाकिस्तान जानता है, पाकिस्तान की फौज जानती है, पाकिस्तान की सरकार जो गवर्नमेंट है वो जानती है कि ये लोग पूरी तरीके से फंस गए हैं इस न्यूक्लियर चीज को लेकर। अभी अभी एफएटीएफ से निकले हैं ये लोग, ठीक है, और इनके न्यूक्लियर एसेट्स पर दुनिया भर की नजर है। ये पाकिस्तान की सच्चाई है, दुनिया भर की नजर है। People think that they are you know they have not been secured very well. Number one, उनके जो न्यूक्लियर एसेट्स हैं उनको अच्छी तरीके से बचाया, उनके उनको उनको अच्छी तरीके से यू नो उनकी सुरक्षा नहीं है, उनकी दिफा नहीं है। लोग ऐसा समझते हैं, मैं ऐसा नहीं समझता। I think Pakistan nuclear assets are very well protected, क्योंकि उनकी जान उसी में बसती है। लोगों के बच्चों की भूख में उनकी जान नहीं बसती, बुजुर्गों के इलाज में उनकी जान नहीं बसती, जो स्टूडेंट्स हैं तालीम हासिल कर हासिल करने वाले जो हैं वो उन उनकी तालीम में उनकी जान नहीं बचती। उनकी पाकिस्तानियों की अगर कहीं जान बचती है तो उनके न्यूक्लियर एसेट्स में जान बचती है, अगर आप उसका सिर्फ दरवाज़ा खड़खड़ा दें।
पांच सौ हजार लोग चले जाएं और जहां पे पाकिस्तान के न्यूक्लियर एसेट्स रखे हुए हैं बस उसका दरवाजा खड़खड़ा दें, आपको अंदर जाने की जरूरत नहीं है। This will send a message to the Pakistan army that आपकी जो सबसे जो खतरनाक चीज है, जिस पे आपको इतना गुरूर है और जिसकी वजह से आप पूरे दुनिया को ब्लैकमेल करते रहते हैं, उस चीज पे पाकिस्तान की आवाम की नजर है। यह मेरा कहने का मतलब है। ठीक है जी। अच्छा, अब क्या हुआ कि भारत के कुछ होनहार बच्चे हैकर, अब इंडियन अगर आईटी के बारे में काम नहीं करेगा तो फिर क्या काम करेगा वो बेचारा। तो गुड़गांव में कुछ इंडियन हैकर्स बैठे थे और इंडियन हैकर्स ने बैठे बैठे पाकिस्तानी आर्मी और पाकिस्तानी आर्मी के जनरल्स और उनके टॉप पॉलिटिशियंस का फोन हैक कर दिया। और ये उन्होंने किसी आ, आ, यू नो उन्होंने परवेज मुशर्रफ का कर दिया, Imran Khan का कर दिया, फवाद चौधरी का कर दिया, और जो पाकिस्तान के एम्बेसीज थे बीजिंग में, शंघाई में, काठमांडू में, उनका भी कर दिया। और ये कोई कहते हैं ब्रिटिश कंसल्टेंट था जिसके कहने पे उन्होंने करा, उनको पैसा वैसा कहीं मिला होगा। खैर बदमाश बच्चे हैं इंडिया के, they hacked into their phones and now they know everything that Imran is saying. और फवाद चौधरी, फवाद चौधरी का बेवकूफ़ आदमी है तो वो what he is saying is inconsequential. मुझे वो वीडियो मुझे मिल नहीं रहा, लेकिन वो वीडियो तब का है जब Imran Khan को गोली लगी थी, उसके एक दो मिनट बाद का है। और सबसे पहले भागते हुए जो दिखाया है उसमें फवाद चौधरी को भागते हुए दिखाया, वो फवाद चौधरी भागते हुए फवाद चौधरी को दिखाया था। वह पीछे की बड़ी तेजी से, मोटा है बिल्कुल, बहुत मोटा, आई थिंक डेढ़ सौ किलो से कम का नहीं होगा फवाद चौधरी, खरगोश की तरह भागा बेचारा वो, खरगोश की तरह, ठीक है। और फिर फवाद चौधरी लोगों को कह रहा है कि ये देखिए जरा, सिर्फ वॉइस रिकॉर्डिंग दिखाएंगे और उसकी शक्ल दिखाएंगे और फिर देखिए क्या बोल रहा है।
जाएगा। हमारे इस बच्चों का खून यहाँ बहा है, हमारे लीडर का खून यहाँ बहा है, कि बदला लोगे। पूरे पाकिस्तान के तहरीक इंसाफ के लोगों को मैं कहता हूं, वादा करो, बदला लो। जिस तरीके से हम अमन की पार्टी है, हम बंदूकों वाली पार्टी नहीं है, लेकिन हमारे लीडर के ऊपर बंदूकों से हमला किया गया है। बुज़दिल लोग जो इसके पीछे हैं वो कान खुल के सुन ले, आप कान खोल के सुन ले, हम इसका बदला लेंगे इंशाअल्लाह ताला। पाकिस्तान के अवाम के ऊपर यह हमला हुआ है, Imran Khan के ऊपर नहीं हुआ, और पाकिस्तान के अवाम इसका बदला लेंगे।
आपने देखा फवाद चौधरी जो आपका लीडर है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लीडर है और खासुल खास गोद लिया हुआ बेटा Imran Khan का, वो क्या कह रहा है कि हम बदला लेंगे, बदला लेंगे। तो बदला कैसे लोगे यार? किसी बेचारे बुढ़े गवर्नर के घर पे पत्थर फेंक के लोगे बदला? ये तुम्हारा बदला है।
ये तो बदला नहीं हो सकता तुम्हारा। गवर्नर क्या बेचारा वो अंदर बैठा है, फेंक लो पत्थर, क्या करोगे तुम? राणा सनाउल्लाह के घर को घेर लोगे, उससे बदला हो जाएगा तुम्हारा? बदला एक ही होगा जो मैंने तुम्हें बात बताई है, वो काम करो, मेरे लायक जो भी होगा हुक्म करना, आपका भाई हाजिर है, पूरे भारत का एक भाईजान Imran Khan, Imran Khan, ठीक है। तो दोस्तों जब इंडियंस ने हैक करा होगा पाकिस्तानी जनरल्स का फोन, तो आपको क्या लगता है इंडियंस को क्या मिला होगा? ये जो गुड़गांव में बच्चों ने कर दिया हैक ना, आपको क्या लगता है कि इनको क्या मिला होगा? क्या कोई देश की, कोई इनके मुल्क की कोई सीक्रेट पता लगी होगी? कोई ऐसा पता लगा हो कि जब पाकिस्तान के कौन से नए टैंक्स आ रहे हैं, कौन से नए एयरक्राफ्ट आ रहे हैं? अब बिल्कुल नहीं। मैं बता रहा हूं उसमें क्या होगा। एक जनरल दूसरे जनरल से बात कर रहा होगा, जनाब अब बताइए डीएचए का कौन सा कॉर्नर प्लॉट घेरना है, बताइए साहब आपने कहां प्लॉट लिया? Plot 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 plot, यही बातें होती हैं पाकिस्तान की। प्लॉट इंटू वन थाउजेंड। आपने कौन सी जमीन खरीदी, आपने कौन सी जमीन बेची, आपने कौन सा प्लॉट घेरा, आपने किस सिविलियन का हक मारा, इसी के ऊपर बातचीत हुई होगी। मैं, मुझसे पूछ लेते हैं हैकर, मैं इनको बता देता कि भाई इनके मत तुम फोन वो करो यार, पाकिस्तानी जनरल्स के, ये क्या बताएंगे, इनको पता ही नहीं कुछ, इनके पल्ले कुछ नहीं है। इंडिया में तो लाइन ऑफ कंट्रोल पे इन्होंने सीज फायर कर दिया, इंडिया से बोला कि जी हम आपसे लड़ नहीं सकते, आपको कश्मीर का तीन सौ सत्तर पैंतीस से लेना है लो, नहीं लेना मत लो, हमारी बला से, ठीक है। दूसरी चीज, तालिबान वाले रोज इनको ठोक रहे हैं, उनके बारे में भी कुछ नहीं कर सकते। हमारे सामने सफेद झंडा कर दिया, वहां पे सफेद झंडा दिखाने वाले हैं ये लोग। अब बात क्या करनी है इन्होंने, जब जो मुल्क बिल्कुल इसी बात पे आमादा हो गया है कि उसकी फौज को लड़ना है तो सिर्फ अपने खुद के लोगों से लड़ना है और दुश्मन से नहीं लड़ना। हमें तो कहता है ना रिवायती हरीफ, अगर हम रिवायती हरीफ हैं आपके तो फिर आप ऐसा काम करिए ना, दिखाइए तो कुछ तो आपकी ऐसी कारकर्दगी हो जिससे पता लगे कि भारत आपका रिवायती हरीफ है। वो कुछ करना नहीं और डंडे बरसाने अपने बंदों पे, टैंक उनके ऊपर चढ़ाने हैं आपको, क्योंकि आपको पता है वो आसान काम है। थोड़ा इंडिया की तरफ सर प्लॉट व्लॉट छोड़े ना, थोड़ा सा सोल्जरिंग कर लीजिए थोड़ी सी, बहुत प्लॉट घेर लिया आपने, प्लॉट घेर घेर के आपने पूरे पाकिस्तान को हाउसिंग डीएचए बना दिया पूरे पाकिस्तान को। थोड़ा सा नजर इधर भी करम कीजिए हमारी ओर, हमें भी तो पता लगे किस लोहे की पाकिस्तानी फौज बनी है, हैं? नंबर वन एजेंसी है आईएसआई, नंबर वन फौज है, बस पाकिस्तानियों के ही मुंह से सुना है, दुनिया कोई नहीं कहती, खुद ही अपनी फौज की तारीफ करते हो, हैं? वही फौज तुम्हारे ऊपर टैंक चढ़ा रही है। खैर anyway, coming back to the point, जब तक न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस पे आपकी नजर नहीं होगी उसको आप थ्रेटन नहीं करेंगे, ये लोग नहीं मानने वाले। खान बेवकूफ बन जाएगा एंड में, एक और चीफ ये लोग बना देंगे अपनी मनमर्जी का, और तुम फिर तीन साल खेलते रहना हवा में।
ठीक है, और किसको पता कि ये अगस्त में इलेक्शन हो ना हो, दूसरा चीफ बोले नहीं होगा अगस्त में, क्या कर लोगे आप, कर क्या लोगे आप? इसलिए मैं कह रहा हूं जादूगर की जान तोते में है। अगर इंफॉर्मेशन चाहिए तो मुझे बताना, मैं बता दूंगा कहां पे क्या क्या है। पूरा नहीं पता मुझे, पर थोड़ा बहुत है, इतना है कि इनकी खिड़कियां खड़क जाएं। ठीक है। अच्छा दोस्तों, अभी खान के ऊपर तो अटैक हो गया, खान के पैर में भी तीन चार पांच पता नहीं कितनी गोलियां लग गई। खान अस्पताल से दूसरा लॉन्ग मार्च भी हो गया अनाउंस। खान ने यह भी बोल दिया कि मैं रावलपिंडी से ज्वाइन इन करूंगा। खान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस दे दी, लेकिन जो लेकिन जो पंजाब में एफआईआर कटना था अभी तक एफआईआर नहीं कटा। Can you imagine? एक पूर्व प्रधानमंत्री के ऊपर अटैक होता है, एक बंदा मारा जाता है तहरीक इंसाफ का, पूरी पब्लिक रैली दुनिया भर से हाहाकार हो रही है, और यार ये कुछ राजी नहीं करके यार ये खुद, अच्छा खुद की सरकार है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, इसका लाडला वहां का चीफ मिनिस्टर है, ये फिर नहीं कर रहे। चौधरी परवेज इलाही साहब, चौधरी साहब is the chief minister of Punjab in Pakistan. Chaudhary साहब तो कुछ कर नहीं रहे, उसके हाथ में पुलिस, ठीक है। एक मैं इसीलिए कहता हूं ना, मुझे लगता है पीटीआई में ही कोई गेम खेल रहा है Imran Khan के साथ। अब एक बात बताइए, चौधरी परवेज इलाही को इंश्योर करना चाहिए था कि उसकी पार्टी का जो लीडर है उस पर आंच ना आए। आंच नहीं, उसके तो पूरा कांच घुस गया, ठीक है, हो गया। अब वो एफआईआर भी नहीं करवा रहा दर्ज। क्यों नहीं करवा रहा? क्योंकि उसमें से एक बंदा जो है, ठीक है, जो मेजर जनरल फैजल है, वो आईएसआई का है, और मुझे ऐसा लगता है कि उसी का डर के मारे नहीं कर रहे ये लोग। Imran Khan चाह रहा है कि एफआईआर हो जाए, एफआईआर हो जाए, एफआईआर हो जाए, और वो टोक रहे हैं कि नहीं ये नहीं वो नहीं ये नहीं वो नहीं, अभी तक किसी ने कंप्लेंट नहीं करी। वो जो पुलिस करती है ना कि आपकी तरफ से शिकायत ही नहीं आई तो हम क्या करें, मतलब जबकि Chaudhry Pervaiz Elahi is the chief minister, Imran Khan का खासुल खास, वहां का सीएम पंजाब का, वो अभी तक एफआईआर करके नहीं दी। Imran Khan के अटैक को कितने दो तीन दिन हो गए मेरे हिसाब से, तीन चार दिन हो गए Imran Khan के अटैक को, लेकिन अभी तक कुछ नहीं हुआ वहां पे। उसकी खुद की पार्टी, मैं बता रहा हूं खान साहब, आपकी खुद की पार्टी वाले नीचे से आपकी जड़ें खोद रहे हैं। जस्ट वॉच आउट। ये माइनस वन वाला फॉर्मूला किसी ने सीरियसली तो नहीं ले लिया? माइनस वन वाला फॉर्मूला कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चलने दो विदाउट Imran Khan, तो ऐसा ना हो माइनस वन वाले फॉर्मूला का एक खेल हो एक और, because Pakistan Game of Thrones यार, किसी का कुछ पता ही नहीं कौन किसको धोखा धोखा दे रहा है, कौन साजिश कर रहा है। वैसे ही साजिश is favourite pastime of all Pakistanis, उसी के बारे में बात करते हैं, वही काम करते हैं। अच्छा, आखिरी खबर दोस्तों मैं आपको देना चाहता हूं, शहबाज शरीफ जो हैं, चश्मा पहन लूं फिर आपको समझाता हूं अच्छी तरीके से, ये क्लाइमेट समिट अरेंज करने आए हैं और शहबाज शरीफ का एक ट्वीट है, प्राइम मिनिस्टर, अच्छा नहीं, प्रेसिडेंट पीएमएलएन के हैंडल से आया है, जो पार्टी प्रेसिडेंट, Prime Minister Shehbaz Sharif arrived in Egypt to participate in the Sharm el-Sheikh Climate Implementation Summit. PM was received at Sharm el-Sheikh International Airport by high-level Egyptian officials, Pakistan's ambassador to Egypt and officials of Pakistan Embassy in Egypt. Basically इसको लेने के लिए एयरपोर्ट कोई नहीं आया, वहां के कोई लो लेवल बंदे आ गए, ब्यूरोक्रेट आ गए, कोई मिनिस्टर शिनिस्टर नहीं आया इसको, वरना पाकिस्तानी बड़े चौड़े होके उसका नाम बताते। मैं आपको बता रहा हूं, इनकी आदत है, अगर कोई भी बंदा ढंग की टाई पहन के आ जाए ना इनके प्राइम मिनिस्टर को रिसीव करने के लिए, तो ये लोग उसको नेशनल हीरो बना देते हैं, जैसे एर्तुगरुल गाजी को बनाया था। सारे बच्चे छोटी छोटी प्लास्टिक की तलवार लेके घूम रहे थे पाकिस्तानी। अच्छा, ये वहां पे गया है। अब ये देखो, ये अचानक क्या है कि पाकिस्तान और शहबाज शरीफ खास तौर से COP 27 being held in Egypt can be watershed in humanity's fight against global बकवास। देखो भैया, सबसे बड़ी बात है, इसको पता है वहां पे गोरे होंगे, ठीक है, इस बंदे को पता है शहबाज शरीफ को वहां पे गोरे होंगे, ये उनसे भीख मांगने गया है। क्लाइमेट जस्टिस एक इसने नया पैंतरा सोचा है कि पाकिस्तानी भीख कैसे मांगे। अभी कुछ इनको मिल गया चीन से, कुछ इनको मिल गया सऊदी अरब से, अब बाकी दुनिया से भी तो मांगना है यार। देखो इनका दो तीन महीने का तो मामला सेट हो गया है, उसके बाद तो दो तीन महीने ये एडवांस भीख मांग रहा है। ये आप नया कॉन्सेप्ट मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं, ये एडवांस भीख मांग रहा है, ये ये कल के लिए नहीं मांग रहा, ये परसों नरसों के लिए भीख मांग रहा है कि बॉस दो तीन महीने के बाद क्या होगा यार, जब पैसे खत्म हो जाए। तो पाकिस्तान को एक घुंघरू मिल गया बजाने के लिए, क्लाइमेट जस्टिस हमारे साथ बुरा हुआ है। हाँ बुरा हुआ है पाकिस्तान के साथ, नो डाउट, लेकिन मैं एक बात बताना चाह रहा हूं, अगर अमेरिका गिल्टी है और अगर यूरोप गिल्टी है, जो कि है, जो कि है, इसमें कोई शक नहीं है, चाइना भी तो गिल्टी है। चाइना का कार्बन फुटप्रिंट नहीं है, इंडिया का कार्बन फुटप्रिंट नहीं है। इंडिया तो रिवायती हरीफ है, इंडिया से क्या बोलेगा वो। और चाइना, चाइना इनका अब्बू है भाई। चाइना नहीं तो जो कोल फायर्ड जो प्लांट्स थे इलेक्ट्रिसिटी के, वही तो चाइना ने कितने यहां पे लगाए। खुद चाइना कोल इस्तेमाल नहीं कर रहा इलेक्ट्रिसिटी के लिए, उससे निकल रहा है बड़ी तेजी की स्पीड से। कुछ इक्के दुक्के होंगे तो होंगे, मुझे नहीं पता, लेकिन चाइना उससे निकल रहा है और सेकंड हैंड का सारा माल पाकिस्तान में लगा रहा है। कह रहा है तुम ही कोयला फूको, तुम ही कैंसर से मरो बेटा, हमारे पास तो हमें तो प्योर हवा चाहिए। ये चाइनीज ने बोल दिया है, चाइना से बोला है इन्होंने। ये जब भाई गया था चाइना पिछले हफ्ते, शहबाज शरीफ, इसने चाइना से बोला कि क्लाइमेट जस्टिस और तुम लोगों ने जो चाइना में आतंक मचा रखा है पिछले तीस साल से, इंडस्ट्रियलाइजेशन तुमने कर रखा है जिसकी वजह से क्लाइमेट चेंज आया, हमें इंपैक्ट आया है, तुम भी हमें पैसा दो। नहीं, ये वही मामला है पाकिस्तान का दोगलापन जो वीगर मुसलमानों के साथ है ना भाइयों, वही है शिंजियांग प्रोविंस के वीगर मुसलमान। दुनिया भर के मुसलमानों के लिए इनके दिल में दर्द है, जहां पे वीगर मुसलमान होते हैं चुप। इसीलिए दुनिया भर के क्लाइमेट के चक्कर में क्लाइमेट जस्टिस, क्लाइमेट जस्टिस, लाओ पैसा, लाओ पैसा, लाओ पैसा। चीन से नहीं बोलेंगे कि तुमने हमें कोल फायर्ड प्लांट्स दिए थे जिसकी वजह से यहां पे बहुत बुरा हाल हो गया, और you are also equally responsible like the West.
हम तो खैर रिवायती हरीफ हैं, हम तो काफिर लोग हैं, तो हमसे तो क्या ही मांग लेंगे और हम क्या ही दे देंगे इनको। लेकिन दोस्तों ये चल रहा है इस वक्त पाकिस्तान में। Imran Khan का सगा चीफ मिनिस्टर जिसके अंडर पुलिस है वो एफआईआर दर्ज नहीं कर रहा, ठीक है। खान कह रहा है मैं फिर से करूंगा। वहां पे आर्मी चीफ का इनका लग्गा लगा हुआ भाई कि आर्मी चीफ कौन बनाएगा कौन बनाएगा। मैंने किसी भी मुल्क में, किसी भी देश में मैंने ऐसा नहीं देखा आर्मी चीफ। भारत में जब आर्मी चीफ बनते हैं तो एक एक लाइन आ जाती है न्यूज़पेपर में, breaking news, so and so appointed army chief. यहां पे 22 करोड़ की कौम बावली हो रही है कि आर्मी चीफ कौन बनेगा। जैसे सभी को फौज में भर्ती होना, पता नहीं क्या चक्कर है इन लोगों का, why they have that mindset. और आखिरी वो जो एटमी हथियारों के बारे में मैंने बात बोली थी, उसको सीरियसली ले लीजिएगा, मजाक में मत लीजिएगा, ठीक है। जब तक आप उसके गेट नहीं खड़काएंगे इनके ऊपर जू नहीं रहेंगे इनके कानों में। बाकी आपकी मर्जी, आपको करना है करो, नहीं करना मत करो यार। What can I say, I can't tell you anything. मैं तो आपको सिर्फ ये बोल सकता हूं कि आप जाओ और इनके एटमी असासे जहां पे हैं उनका गेट खड़काओ, तब आपको पता लगेगा कि पाकिस्तान किस तरीके से आपके सामने, पाकिस्तानी फौज किस तरीके से आपके सामने नेगोशिएटिंग टेबल पे आती है। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे खत्म होता है। इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। जय हिंद।